ये इसका एक्जामनेशन जो हो का आपका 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 दिसम्बर में हो जाएगा कानफर्म दिसम्बर में हो जाएगा क्योंकि अप्रेल 2014 तक इसको फाइनल रूप से जोइनिय करवाना है Welcome friends, AMS Infornis Studio पर आप लोग का स्भागत है आज मैं विहार दोगा 1275 का जो निया वेकिंसी आया है इसके बिभिन पहलों पर बात करूँगा फॉर्म भरने से लेकर के एक जामनेशन फाइनल सेलेक्शन तक के प्रोसेस पर डिटेल से जर्चा करूँगा लेकिन उससे पहले कुछ महतपूर्ण चीजों को आपसे अवगत करना चाहता हूँ जो गलतियां हुई है बहुत सारे लोगों का और उनका काफी अच्छी त्यारी के बाद भी सेलेक्शन छूट गया उन चीजों पर आपको मैं बताना चाहूँगा सबसे पहली बात एक चीज में बात करना चाहूँगा 246 का दो मेटर मेरे सामने आया हुआ है एक है मेरे अपने दोस तरहुलकुमार है जिसका भी रेलेवे में सेलेक्शन हो चुका है वो छुट गया था इस वज़े से क्योंकि उसने जब हाइट मेजरमेंट था फिजिकल के बाद उन्होंने अपना बाल छिलवा लिया था ठीक है ना उसके वज़े से क्या हुआ कि उसके हाइट को 0.1 से कम मार्जिन में चार दिया जब ने बहुत कोसिस किया बावजूद उसको चार दिया गया था दूसरी बात एक और कंडिजेट थे वह भी रेलबे में है और रेलबे में पहले से थे उनका भी त्यारी जबरदस्त था उन्होंने क्या किया था अपने कैटेग्री को गलत भर लिया था ठीक है ना वह थे EVC में और भर दिये थे BC में और इस वज़े से क्या हुआ कि उनका स्लेक्शन छोट गया था जबकि दोनों का जबरदस्त नमर था तो ऐसी गलतियां आपको नहीं करनी है तो चलिए अब शुरू करते हैं आपको पता है कि यह 1275 वेकेंसी आया है इससे पहले 1717 आ आपको अगले साल की 2024 में भी 2000 के आसपास एज़ा का पेकेंसी आएगा यह आपको ऑफिसियली कंफर्म कर दिया गया है बिहार सरकार के प्लिस विभाग के द्वारा तो खेर उस पर तो बात में बात होगी आपको 5-10 से चालू होगा और 5-11 मतलब एक महिना का आपको बिंड के आसपास आपको रुपिया मिल जाएगा यह आपका सेलरी रहेगा सेक्शनिक योगता और उम्र का जहां तक बात कीजिएगा तो उम्र आपको चाहिए मिनिमम्म 20 वर्स हर एक कंडिडियेट के लिए वो मेल हो फी मेल हो लेकिन अधिकतम उम्र में आपको फर्क परता है य और जो SCST हैं उनको 20 से लेकर के 42 वर्स के बीच में बिंडो मिलेगा उनके उम्र के लिए यदि को बिहार सरकार के सरकारी शेवग हैं उनको 5 साल का एक्स्ट्रा मिलेगा यनिको उनको 45 साल तक यह एक्जामनेशन भर सकते हैं जैसे कि बहुत सारे लोग बिहार पुलिस में पुराने वाले होंगे तो वह विसको भरेंगे और आप को उम्र का और सेक्षनिक युगता तो आपको पताया है बता दिया, मैंने सेक्षनिक को पता बता दिया कि यह आपको असनात और संक्स होना चाहिए किसी भी एपिरिंग एस्ट्टेंट के लिए भरने का कोई चांस नहीं है उम्र और सेक्षनिक युगता दोनों 1823 को आपको पूरा हो जाना चाहिए निकि एज और जो क्यालिफिकेशन का डेट अफ कटफ रखा गया है वह एक अगस 2023 से रखा गया है इस चीज को धियान से चुनिएगा अब जलिए मैं इस प्रोसस को और आगे समझाऊ आपको इससे पहले मैं अपना कहानी बता जिता हूँ आपको पताय करें प्रीप्लियस के तुवरा सेलेक्टेड हूँ सप्ला इंस्पेक्टर के पोस्ट पर सेलेक्टेड हूँ जो मतलब बहर में बोल जाल के भासां बोला जा अधर जाने के लिए काफर प्रायास करता था. 1717 में मेरा स्लेक्टेड हो चुका था, PT मेंस और मैं दौर में शूट गया था, उसमर्व दौर में छूट गया था कि पीटी को क्वालिफाय किया मेंस नहीं हो पाया था लेकिन इस बिच मेरा जब BPSC हो गया तो फिर उधर जाने की नौबत ही नहीं है तो कहने का मतलब भी जो पांच साल का एक्ष्ट्रा दिया गया सरकारी सेवग के लिए भी हर सरकार में ये किया गया है कि आपको पांच ए या सकते हैं उनको 5- Time य कि अब भी तक WILB история को सरकारी से वग का धर जा नहीं है तो रृट्छा नहीं ही तो वह पैंट साल के छूट में नहीं है अिधि क्लिए उनका बीस थे से से शती में कि में मि dari 20-42 बर्स के बीच में अंतरगाता आता है जिसका टोगडी में वह है तो भार सकते हैं तो मैंने अपना experience भी पता दिया तो मतलब बिहार प्लिस मेरे लिए बिल्कुल नहीं चीज नहीं है मैंने इस पूरे process को देखा है मेरे धर से भी 5 लोगों का हुआ है 17-17 में 17 जी का हुआ था अभी वो SSO के पद पर हैं और SSO का पद भी होना आपने आपने बहुत बड़ा prestige का चीज है कि SSO आप बन गए बहुत बड़ी चीज है फिर 240 से परमोध जी का हुआ था रूविज जी का हुआ था 223 से मिखलेश जी का हुआ था कमलेश जी का हुआ था तो अभी इसली एक सिंसला है अपना लोग आती रहते हैं आप देखना है कि 1275 में कितने लोगों का होता है क्योंकि इस बेकेंसी में टफनेस बहुत बहुत ज्यादा होने वाला है 223 का में पीटी दिया था क्वालिफाय भी किया था तो उसके भी पीटी का कट मतलब जो कटफ का हो गया था और क्वेशन का लेफल काफी जाता था तो उस पर भी आएंगे बात करेंगे पहले कुछ और मात पूंचीज देख लेते हैं हाइट हाइट कितना होना चाहिए तो मतलब को पूरा ख्लें कर लिए था तो ऑविसली यह चीज आप धिहान रखियगा जबूए शचीज कुछ नाइक उपको साथ सेंटीमेटर का हाइड चाहिए और जितने भी केटोगरी की महिलाएं लिए उसको मात्र 155 cm का हाइड चाहिए तो यह आपका हाइड हो गया सिना आपको पूर्शों को फुलाना होता है महिलाओं को नहीं फुलाना होता स्वेंटीनैंच सेटीफुर्फौ। सीनः में बहुत कम लोगों को चाटा जाता है। यह जोगा है। सीनह अम को लगता है कि सब लोग कर लेते हैं सीना पर बहुत जड़ी सोचने की जरुखत नहीं है। वजन भी आ जाएगे, वजन पुर्सों का नहीं होता है, सिर्फ महिलाओं का होता है, उसमें 48 kg आपको महिलाओं का वजन चाहिए, तो यह हो गया, अच्छा, थर्ड जेंडर भी इस पार इंक्लूट किया है, तो थर्ड जेंडर के जो भी सारेरिक या सेक्षिनिक मापड़न ह महिलाओं के जो भी होंगे उसके लिए हो जाएगा, यह तो होगे आपको हाइट के बारे में, इतना आपके पास हाइट होना चाहिए, और गल्तियां आपको नहीं करना है, जो मैंने आपको बताया था, और गर्ल्स या ओल्फीमेल के लिए 155 cm हाइट शाहिए है, फिजिकल में तो वो टाइगर जम्प और वो जो गल्टी मार करके पेट के बल करते थे हो कर दिया, 213 में बैं कर दिया, इस वज़े से भी बहुत सारे लोग फेल कर रहे थे, तो मेरा अपना यह कहना है, कि सीजर जम्प जो होता है, उसका ही आप्रेक्टिस कीजेगा, ठीक है ना, क् कि वो सर्व जम्प मानने है, 223 में इसको सेट बैं कर देया था, टाइगर जम्प को, 223 में बैं कर देया था, काफी बबाल हुआ था, ठीक है ना, तो खैर उससे पर भी अभी से जब प्रेक्टिस कीजेगा, यदि आप सासत कीजेगा, तो सीजर जम्प का त्यारी कीजेग जो दुरों पैर को एक बार आगे पिछे करके, एक पैर को आगे पिछे करके, जो कुट्ने हो भी लग किजेगा, तो 1600 मीटर आपको सारे 6 मिनेट में दोरना है, 4 फिट आपको हाई जम्प करना है, 12 फिट का आपको लॉंग जम्प करना है, यह सब मैं लर्गों के लिए कह लड़कों का हो गया, और लड़कों का हो गया, फिजिकल हो गया, मैंने हाई बता दिया, अब आजाते हैं, और महत्पोल बातों पर देखिए, अब जो मैं आपको बताऊंगा, स्लेबस और त्यारी की चर्चा सबसे अंत में करूँगा, जो चीजियां आपको नहीं करनी है, तरोगा बहुत ही सेंसिटिव एक्जामनेशन होता है, फोर्म बढ़ने से लेकरके अंतीम तक, यदि फोर बाहर का गया, कहीं कुछ छोड़ गया हूँ, आपको सीधे बाहर करतेता है, यहां पर, BBSC या BSSC में तो थौदा तो आपको लिबर्टी मिलता है, यहां पर नहीं मिलता है, के तोगरी में गलती कीजिएगा, आपका अभ्यार्थी रद हो जाएगा, मान लीजी आप जेनरल वो आते थी EBC में और उन्होंने भर दिया, just because उनके title में गलती हो गया, महा तो normally यहां कुसवा होता है, हलाकि मैं किसी के मतलब की personality पर आच्छे अपनी कर रहा हूँ, एक चीज में example बता रहा हूँ, महा तो title अमोवन भिहर में कुसवा लगाते हैं, लेकिन वो भी अपना महा करना है, जो भी category का reservation लेना चाहते हैं, ठीक है ना, यह चीज ध्यान में रखिएगा, बहुत इस चीज को दिखना है, BPSC में आप क्या होता है, category गलत कर देते हैं, तो आपका अच्छा मार खो रहा तो आपो general में count कर लेता है, लेकिन बिहार दरूगा में नहीं करता है, BPSC जो भी examination है, ब्यार पुलिस अबर से वायो का, उसमें आपको count नहीं करेगा, तो category में गलती नहीं हो रा चाहिए, जिस category का दावा करते हैं, उसका certificate आपको paste करना पड़ेगा, दूसरा बात, आप जो phone नमर और email यूज कर रहे हैं, उसको आपको अंतिम समय तक सम्हाल कर रख आपको नहीं मिलने वाला है, यानि कि अपरेल वगएड़ा तक अपरेल दो हो जाते हैं, इस तक आपको वेकेंसी कंप्लीट हो जाएगा, आपका बाहली हो जाएगा, तब तक आप phone नमर email समाल कर रखिए, एक phone नमर एक email से एक याद मिका registration होगा, ठीक है न, यारी form बढ़ आपको पीटी में फर्म नहीं बढ़ने देगा, इनिक दोवार आपका application हो गया, आपको पीटी में फर्म नहीं बढ़ने देगा, तो छुड़ छुड़ जीजों का ध्यान रखना है, ठीक है न, उसके बाद आ जाते हैं, अब लास्ट में हम लोग बुक्स की बात कर लेते ह आपको पता है कि PT 100 questions होगा, 200 marks का होगा, ठीक है न, और इसमे current affairs और GS पूछे जाएंगे, आपको notification में दोवी चीज़ लिखा लेते हैं, समसमाईक और मतलब की समानने अध्यान, लेकिन 2446 के बाद के हैं न, 5 math पूछा गया था, और 213 में 7 math reasoning पूछा गया था, तो 5 से 10 के ब पर रखता है, लिखता है, notification में आपको ये मान के चलता है कि 15 साब को math reasoning भी पूछाएगा, किस में PT में पूछाएगा, तो ये होगे आपको, मेंस में आपको paper 2 होगा, paper 1 आपको Hindi qualifying होगा, और paper 2 आपको क्या होगा, GS होगा, General Science होगा, GS होगा, General Science होगा, Quality होगा, भारती एतिय होगा, भारती भू, gold math origin होगा, ये छोर चीज़ पर आपको मेंस में पूछा जाएगा, मेंस में आपको current effects नहीं पूछा जाता है, ठीक है, अभी तक के record क्यान हो साथ, negative कितना होता है, तो 0.2 marks, एक question आपको 2 marks का होगा, और negative होगा 0.2 marks, यानि कि 10, 1 by 10 आपको negative है, CDC मतलब यादि आप 10 questions गलती कीज़ेगा, तो एक question के number के बरावर आपका negative हो जाएगा, तो अमोमन बिहार दरोगा में लोग maximum 100 का 100 items के लिए कराते हैं, और ये चलिए 10 बहुत जादा होता है, मतलब आपको लेना ही पड़ेगा, ठीक है न, तो ये चीज़े हैं, तो ये आपका असल अच्छी बात है, नहीं तो आप current भी बने बात सकते हैं, कोई problem नहीं है, certificate, PTE form date भरने से पहले का प्रेस करने की यहाँ पर पात देता नहीं है, तो ये आपके लिए एक अच्छी चीज़ है, ठीक है न, obviously अभी आप BSCC का भरेंगे, BSCC का भरेंगे, तो obviously मैं मैं मान के चल पॉलिटी का हो गया, भारती थियास का हो गया, भारती भूगोल का हो गया, मैथर इजनिका तो खर अपना इधर सत्यारी के ज़गा, General Science का हो गया, LGS का हो गया, तो उसका अपका घरना चिक का अलग अलग भूमात है, वो देख सकते हैं, Lucent Crown देख सकते हैं, आपको ठीक है न, BPCC के PT के जो previous year question पूछे गया है, वो आप देख सकते हैं, जो बिहार साय के अभी तक PT मेंस के जितने previous year question है, except आपको current refresh शूर कर गया, वो देख के साथ, railway का SPD आपको खासकर, जो mains में, बहुत ही कारगर होने वाला है, ठीक है न, तो ये चीज़ा आपको है, अभी से आप समगर के रूप में लेकर पढ़ा है, ठीक है न, आप ये सूझे का PT का भी कर लेते हैं, फिर mains का लगा नहीं, समगर पा किस चलेगा, हाँ, PT में आ अब जो आप सुचेगा कि अंतिम समय में, कोई आच दिन पहले की जाम से पहले, एक मारकर से भूग ले लेंगे, उस को रख लेंगे, गोट लेंगे, निकल जाएंगे, तो साइद उसकिल होगा, 50-50 वाली चांस हो जागी, क्योंकि जिस तरह से पैटर्न बदल रहा है, तो देख लिए ठीक है ना, और ओनलाइन आप किसे इंस्ट्ट्ट्ट्ट का फॉलो करते हैं, या फिर कोई मतलब कि बहुत सारे ओनलाइन इस्ट्ट्ट्ट्ट्ट यूटीब पो गएरा पड़ते हैं, तो उसको भी आप देख सकते हैं, करेंट का आप समंगरता में त्यारी कि छोड़ी-छोड़ी चीजों का अप देहान पतिख लिए ठीक है ना और तो चीजों की अजीर घियक्ट चैना हो गया है, और अभी ऐस पास इतम भी क democrat होगा तो आप इम्पर्टेंट जाता हैं किसी गिसका एक घ्रमेशन के लिए, फिर इस जारी मैं पादेाना प्ड़ेग को सिर्फ एक सीट के लिए लगने हो इसके लिए त्यारी करना एक largely 75 कोई सुच जिए के लिए पर chip करने वाले हैं सुरी बिहार द्रोगा बासर में अभी की बिहार में बहुत प्रेस्टीजियोगा पारे बिरंडमाना जाता है काफी जाएद के लिधा रहता है तो इस तरह से त्यारी किज्येगा मुख रूप से जो गल्तियों के बारे मैंने जिक्ट किया है ऐसे हाइट हो गया इसे घृट्डबल में करना और एसक की करना है अप्रील खृँजार भी सबस टो इसको सबाएंब्राइंग करतें तो आपे सा nach fir dr booking मैं जो डियार पुलिस अबर से भाइन होग है तो इस चीज निकान रखिए और त्यारी कीजिया, एक चीज़ और है, यह दिमाद कभी मत रखेगा कि पेपर लिख हो जाएगा, यह हो जाएगा, हमको सेटिंग करवाने यह सब कुछ मत रखेगा, बिहार पुलिस में कुछ चीज़ें होती हैं, वो तो सब को दिखती हैं, लेकिन बिहार दरोगा है, या बिहार पुलिक सर्विस कमीशन है, उस सब चीज में बहुत चीज़ें स्ट्रिक्ली होती हैं, तो आप इन जीजों का ध्यान नहीं रखेगा, वलिक अपने मेरिट पर विसबास रखेगा, और त्यारी पूरे जोर जोर से कीजिया, हो जाएगा आपका सेलेक्शन, तो यह ही रखेगा पूल पर रखेगा, जाए एंट